आज मैं आपको मटके में फायर तड़का लगके बनने वाले एक ऐसा चंपारन मटन दिखाने वाली हूँ जो बाकी चंपारन मटन से बिलकुल अलग है सो कैसी होने वाली इसके यूनीक मेकिंग और क्या है इसका टेस्ट चलिए देखते हैं सेर कभी घास नहीं खाता जो घास खाता है उसे सेर खा जाते हैं आज हम आपके लिए बनाने जा रहें बिहार का फेमस मटका मटन और मटका चिकन इसमें हम पहले डालेंगे लासन का पेष्ट इसमें कम से हम 200 यह मेरा माल बन रहा है कम से कम 6 मटके का यानि 6 किलो ऐस्ट अनु यह लाल मिर्चा पॉडर स्पाइसी के लिए यह हल्दी पॉडर यह रहा मेरा मेन मसाला सिक्रेट मसाला है हाँ यह खुद का बना यह मसाला अब इसमें डाले मस्टेड ऑईल सुपर फाइन कॉलिटी गाई है इसमें हम 500 गडाम डाले अब इसको हम मिला लेते हैं हमेशा हम लो बजन कर लेते हैं यह भी 6 kg है यह हम अच्छी तरह से पहले को जला लेते हैं इसके मटके को चड़ा रहे हैं गरम करने के लिए आज हम बनाने वाले हैं 20 मटका यह 1 kg की है हाँ इसमें एक किलो मटन जाएगा एक मटके में इसको हमको पांच मिनट गरम करना फुल गरम होगा मटका उसके बार मेरा तरीका इसलिए लग है कि मेरा तो पूरा चलागर मीलेका आफ वाइल की मिलें को मटके में लग네 आशार हैं इस तेल को परेफराइचर का में डालने जा रहे हैं इस तेल को पकने के पांच से दस मिट लगता है दूसरी नमबर मेरा टमप्रेचर का उपर यह हाई टमप्रेचर पर तो मेरा तेल जल्दी पक जाएगा ताजा जलाते हैं जला कर रखने से क्या होता है उसका जो फ्लेवर वह उड़ जाता है और इसमें जो भी इसका फ्लेवर सब इसी में रहेगा हाँ मेरा तेल अच्छी तरह से पक चुका है अब हम इसमें प्याज डालने वाले इस में घड़ा जीरा काली मिर्च यह सम में डलेगा जीरा काली मिर्च छोटी लाईची संमें 2424 इसमें हम डाल रहे हैं दाल चीनी है कच्छा प्याज में थहां कम टेस्ट देश्ट आता है और ब्रॉन प्याज में थफ़ाइस त्रीयां बढ़ जाता था कि इसका बिए अच्छा बढ़ियां होता है देखने में आपका अच्छा लएगा और खाने में आपका टेस्ट अच्छा रहेगा अब आए गई बड़ी लाइची कि दो बार प्याज पड़ेगा इसमें एक मटके में 500 ग्राम प्याज जो मेरा तेल पग गया था एक बचावा तो उसमें हम डालने जा ख़ड़े मसाला का यह है इसको खाने में बहुत अच्छा लगता है और इससे टेष्ट वी बढ़ता और देखने भी अच्छा लगता है तो हम चारच डालेंगे में चार क्स्टमर लोग तो चार के जगे च्छैंखा लेट जो इसको थोड़ा चला लेके तो अब इसमें हम डालने वाले हैं नमक और इसमें भी थोड़ा थोड़ा नमक इसलिए डालते हैं कि मेरे प्याज अच्छी तरह से गल जाए कम से कम 80-90 मटका बनाएं बाकि जिदिन ज्यादा से लोता है 100 भी पार कर दते हैं यह बिहार में हम चंपारन दुसरे दुकान में वहा जो रियल टेस्ट है चंपारन कीचन में ही मिलेगी अब यह मेरा मसाला पक चुका है अब हम इसमें डालने जा रहे हैं मतन एक हांडी में हम सोला पिस डालेंगे मतन बॉन बॉन ले सब पिस मेरा मिक्स रहता है दो तीन चार पांट छे साथ आट नो दस पीस उपर से फिर ड जाल गया चीकन मेरे पास 45 मिनट रहेगा चीकन और मतन एक से सावा घंटे तक रह सकते तंप्रेचर का उपड़े मेरा तो यह घंटे मेरा मतन रेडी हो जाएगा अगला स्टेप मेरा यह है कि अब इसको हम आटे सा सिल किया जाता है हम रहने वाले बिहार का है दिल ना लग मिले जानिया जां ज़ं करा यह जाझा जाझा जाजाया जाझा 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 हं भुला जाएगा घंटे हो गए अब यह हमारा चीकन रेडी हो गया है अब चीकन हम फोन लें जा रहे हैं यह मेरा चीकन सिर्फ सारा रेडी है यह चीकन है और यह भी चीकन है drawer यह भी चीकन है गुरेवी आप देख सकते है इसको पांच मिबस पस्रीप ग्रेवी को सेट होने की मिडस माज़ता है चीकन मेरा है फूल मटका एक हजार रुपे का जेश्टी लगाके है और हाफ है पान सो पचास का आठ पीस रहेगा हाफ में और क्वार्टर मेरा 315 रुपे का मेरा मटन का डेर घंटे हो गए आप इसको खोलने जा रहे हैं डेर घंटे में अच्छी तरह से यह पाक जाता है प चंपारन चिकन कीई साइड मे府 पूरी की पूरी हांडी रखी यह यह है चंपारन मतन की इसमें बहुत सारे उने वाले जो यहां पर ले ली अए एक लिए तो साबुत लसन भी मैं एक टेस्ट करके बताऊंगी कि उसका टेस्ट कैसा होने वाला है तो यहां पर आ गया हमारा चिकन सो यहां पर मटन आ गया हमारी बहुत जादा मत्यदार है मैंने यह लिया मटन का एक और यहां पर ले लिया इसमें ग्रेवी डाल दिया बहुत मतन के अगर मैं मात करूं रहा है मतन का फ्लेवर बिल्कुल अलग है मैं इतनी जगा चम्पारन मतन काया है लेकिन इसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट है क्योंकि बनाने का तो रही बच्छी लगी बिल्कुल अलग है सो मैं फुली र्कमेंड करती हुआँ यहां पर आपक तो इस मुझे बहुत जादा अमीजिंग लगे एक चीज जो मुझे और अच्छी लगी ना वो यह की हांडी चिकन हांडी मिटन के लावा यार आपको हांडी खीर भी मल जाएगी तर दिख सकता दिखने में कितनी जादा अमीजिंग लग इसको मैं टेस्ट करके बताऊंगी क इसका टेस्ट कैसे होने वाला है मुझे खीर कहीं से नहीं लगी मुझे प्रॉपर यह रबडी लगी टेस्ट बहुत अच्छा है बेल्कुल माउथ मेल्टिंग है एकदम मिज़दार टेस्ट है यह नवाइडा सेक्टर अठारा का है अट्टा मार्किट के ठीक सामने जचं पारल कीचन टीसी के सो यहां पर मैं अपना मील इंजोल करते हैं और मिलती आप से नेक्स वीडियों तेल देन अब हस्ते रही है और अगर खुछ रहना तो मेरी तरह खाते रही है